हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं वीरेंद्र कुमार आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल में। और आज हम लेकर आए हैं जो 1000 ऑपरेटिंग क्वेश्चन सीरीज हमने शुरू किया है, उसका आज सेट नंबर पाँच, सेट नंबर फाइव है, जिसमें आज हम लेने वाले हैं 201 से लेकर 250 तक। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। साथ ही लाइक करें और कमेंट भी अवश्य करें, साथ ही साथ दोस्तों के साथ शेयर भी अवश्य करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका फायदा मिल सके। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर 201, ओडीसी का संचालन करने के लिए निम्नलिखित में से किसकी अनुमति की आवश्यकता होती है? तो ओडीसी के संचालन के लिए अनुमति जो लगता है वह सीओएम साहब की लगता है। डी ऑप्शन है प्रधान मुख्य परिचालन प्रबंधक पीसीओएम, इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, सवारी गाड़ी में कितने पाउडर यान लगाए जा सकते हैं? तो सवारी गाड़ी में सिर्फ और सिर्फ दो पाउडर यान लगाए जा सकते हैं, इसका आंसर ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, बीपीसी किसके द्वारा तैयार किया जाता है? तो बीपीसी टीएक्सआर के द्वारा तैयार किया जाता है, ट्रेन एग्जामिनर टीएक्सआर भी इसे कहते हैं। यह कभी कभी ट्रेन क्लर्क में जो है कंफ्यूजन होता है, ट्रेन क्लर्क जो है वीजी तैयार करते हैं, व्हीकल गाइडेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 204, मेल एक्सप्रेस गाड़ियों में डेड इंजन कहाँ लगाया जाएगा? तो डेड इंजन कहाँ लगता है? तो सिर्फ और सिर्फ मेल एक्सप्रेस गाड़ियों में इंजन के बाद नेक्स्ट टू इंजन लगाया जाता है, इसका आंसर ऑप्शन ए। 205, लंबी छोटी लंबी छोटी सीटी बजने का अर्थ क्या है? यह देख रहे हैं लंबी छोटी लंबी छोटी, यह पूछ रहा है, तो लंबी छोटी लंबी छोटी किस लिए होता है? तो ट्रेन पार्टिंग। इसको याद करने के लिए दोस्तों याद रखना है कि ये लंबी है गाड़ी है, छोटी हो गई आधी हो गई, लंबी है गाड़ी और ये छोटी हो गई, मतलब ट्रेन जो है पार्ट हो गई, ट्रेन जो है अलग हो गई, बड़ा गाड़ी छोटा हो गया। इससे भी आप याद रख सकते हैं ट्रेन पार्टिंग। तो answer option B train parting. Next question लेंगे, यदि लोको पायलट स्टेशन पर ब्लॉक सेक्शन क्लियर किए बिना रुक जाता है एवं लंबी छोटी लंबी छोटी सीटी बजाता है तो इसका अर्थ क्या है? यानी यहाँ बिना फॉलिंग क्लियर किए हुए और आके खड़ा हुआ है और लंबी छोटी लंबी छोटी सीटी बजा रही है, यानी लंबी गाड़ी थी वो छोटी गाड़ी लेके आया है, इसलिए वह फॉलिंग क्लियर नहीं कर रहा है। तो उस समय पे यहाँ पर गाड़ी विभाजन ट्रेन डिवाइड करके वह सेक्शन से लेकर आया है, इसका आंसर ऑप्शन ए होगा, ट्रेन डिवाइडेड। ट्रेन जो है विभाजन करके, गाड़ी को विभाजन करके और वह ड्राइवर लेकर आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 207, सतर्कता आदेश का मानक फॉर्म संख्या क्या है? तो सतर्कता आदेश क्या है? T four zero nine, answer option D. इसी में आगे आगे आया है कुछ नहीं, नील कॉशन ऑर्डर, फिर reminder caution order, T A और टी बी होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट जो क्वेश्चन लेंगे वह है कुछ नहीं, यानी नील कॉशन ऑर्डर, नील सतर्कता आदेश का मानक फॉर्म संख्या क्या है? तो इसका होगा T A four zero nine. फिर नेक्स्ट है रिमाइंडर कॉशन ऑर्डर, तो रिमाइंडर के लिए क्या होगा? रिमाइंडर सतर्कता आदेश का फॉर्म संख्या क्या है? तो स्टैंडर्ड फॉर्म इसका संख्या क्या है? T B, answer option C होगा, T B four zero nine. तीनों याद रखना है, T four zero nine, T A four zero nine, ये क्या है? नील कॉशन ऑर्डर है। और T B four zero nine, तो इसको क्या है? रिमाइंडर कॉशन ऑर्डर है। तीन है, तीनों को याद रखना है, कुछ भी तीनों में से कोई भी पूछेगा आप आंसर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे two zero two one zero, दो सौ दस। यदि स्टेशन मास्टर हाथ सिग्नल का आदान प्रदान न करे तो लोको पायलट कौन सा सीटी बजाएगा? तो दो छोटी सीटी बजाएगा, दो छोटी सीटी, आंसर इसका ऑप्शन सी, दो छोटी सीटी बजाएगा। अब हम देखेंगे इसके और भी जो ऑप्शन है उसको देखेंगे, एक लंबी एक छोटी, एक लंबी एक छोटी, तो यह क्या होता है? गार्ड ब्रेक रिलीज करने के लिए उसको जब दिया जाता है तो गार्ड को कहा जाता है कि आप गार्ड ब्रेक रिलीज करो। नेक्स्ट है कि दो छोटी एक लंबी, दो छोटी एक लंबी, दो छोटी एक लंबी का क्या मतलब है? एसीपी होने पर बजाया जाता है। नेक्स्ट है तीन, एक लंबी और दो छोटी, एक लंबी दो छोटी, एक लंबी दो छोटी क्या है? एक लंबी दो छोटी सिग्नल के जैसा, यानी सिग्नल खराब सिग्नल मिलने पर लोको पायलट के द्वारा यह बजाया जाता है। तो आप चारों के बारे में जान गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 211, गाड़ी अधूरी होने पर लोको पायलट कौन से सीटी बजाता है? तो गाड़ी अधूरी होने पर लंबी छोटी लंबी छोटी सीटी बजाता है, यानी ट्रेन जो है डिवाइड करके अराइव जो है हुआ है। अभी हम पहले क्वेश्चन में देखे थे कि फॉलिंग मार्क क्लियर किए बिना आकर के और क्या कर रहा था कि लंबी छोटी लंबी छोटी सीटी बजा रहा था, तो यानी ट्रेन डिवाइड करके और वह सेक्शन से लेकर आया है। अब हम आगे देखेंगे कि एक लंबी लंबी छोटी लंबी छोटी, एक लंबी एक छोटी, यानी यहाँ आंसर है, यहाँ दिया गया है छोटी लंबी छोटी लंबी, लम, आंसर क्या होगा? लंबी छोटी लंबी छोटी, यानी एक लंबी एक छोटी एक लंबी एक छोटी, ऐसे सीटी बजा रहा है तो वह ट्रेन डिवाइड करके लेकर आया है। यहाँ देखेंगे छोटी लंबी छोटी लंबी, ऐसा कोई सीटी तो हमने तो नहीं पढ़ा है, इसके बारे में हमको नहीं मालूम है। तीन छोटी सीटी किसके लिए होता है? तो गार्ड को ब्रेक लगाने के लिए होता है। तीन छोटी सीटी के बाद मतलब गार्ड ब्रेक लगाए। और डी जो ऑप्शन है बी हो गया, सी जो है तीन लंबी छोटी, तीन छोटी सीटी, तीन लंबी सीटी, तीन लंबी सीटी का मतलब क्या होता है? फॉलिंग मार्क क्लियर नहीं है, तीन लंबी सीटी, फॉलिंग मार्क नॉट क्लियर. तो ये तीनों आप जान सकते हैं, तीनों पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 212, 58 बॉक्सिन वाली मालगाड़ी के इंजन में 5 पॉइंट पर केजी सेंटीमीटर स्क्वायर तथा ब्रेकवैन में कितना एयर प्रेशर होना चाहिए? 5 केजी और ब्रेकवैन में कितना होना चाहिए? तो 4.7 केजी होना चाहिए। इसका answer option B 4.7। Next question लेंगे 213, कैच साइडिंग की क्षमता कितनी होती है? तो कैच साइडिंग की जो क्षमता होती है वह तीन चार व्हीकल के बराबर, चार या पाँच वाहन के बराबर, पाँच या छह वाहन के बराबर, पूरी गाड़ी की लंबाई के बराबर। तो कैच साइडिंग जो होता है वह पूरी गाड़ी की लंबाई के बराबर होता है, लेंथ ऑफ फुल ट्रेन। इसका आंसर ऑप्शन डी 213 का लेंथ ऑफ फुल ट्रेन पूरी गाड़ी की लंबाई के बराबर कैच साइडिंग का लेंथ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, प्रस्थान स्टेशन पर सवारी गाड़ी के इंजन में एफपी प्रेशर तथा बीपी प्रेशर की मात्रा क्रमशः कितनी है? तो इसमें जो आंसर है ऑप्शन ए सिक्स के जी और फाइव के जी। प्रस्थान स्टेशन पर सवारी गाड़ी में पहले एफपी पूछा गया है, बाद में बीपी पूछा गया, इसको ध्यान रखना है, नहीं तो उल्टा फाइव के जी फोर पॉइंट एट के जी वाला नहीं लिख देना है, यहाँ उल्टा हो, हो जाएगा आपका, इसलिए यहाँ ध्यान रखना है। प्रस्थान स्टेशन पर सवारी गाड़ी के इंजन में एफपी प्रेशर और बीपी प्रेशर की मात्रा क्रमशः कितनी रहेगी? तो यहाँ होगा एफपी सिक्स के जी होता है और बीपी फाइव के जी होता है, तो इसलिए आंसर ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, प्रस्थान स्टेशन पर सवारी गाड़ी के ब्रेकियन में बीपी तथा एफपी की मात्रा कितनी रहनी चाहिए? 5.8 KG and 4.8 KG centimetre per square. Answer option D C. Next question लेंगे 216, फोर्टी बीसीएन, चालीस बीसीएन की मालगाड़ी के इंजन में बीपी की मात्रा कितनी होनी चाहिए? तो फोर्टी के बीसीएन का है, चालीस बीसीएन का है, उसके लिए जो आंसर है ऑप्शन ए फाइव के जी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 217, चालीस बीसीएन से अधिक की मालगाड़ी के इंजन में बीपी की मात्रा कितनी रहनी चाहिए? तो इसका 217 का जो आंसर है वह ए है, answer option A five K G per centimetre square. यहाँ दोनों में चालीस बीसीएन रहेगा, चालीस बीसीएन से अधिक रहेगा, दोनों में पाँच के जी प्रेशर अवश्य होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 218, प्रस्थान स्टेशन पर सवारी गाड़ी का ब्रेक पावर डैश परसेंट होना चाहिए। तो प्रस्थान स्टेशन पर सवारी गाड़ी का जो ब्रेक पावर है वह हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 219, मार्ग में सवारी गाड़ी की ब्रेक क्षमता डैश क्षमता परसेंट कितनी परसेंट से कम नहीं होना चाहिए, इतना से कम नहीं होना चाहिए। तो इसका जो आंसर है ऑप्शन बी नब्बे प्रतिशत से कम इन रूट में नहीं होना चाहिए, यानी मार्ग में इससे कम नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 220, मार्ग में सीसी रेक में ब्रेक क्षमता कितना प्रतिशत होना चाहिए? तो मार्ग में पूछा गया है, तो यहाँ जो आंसर ऑप्शन सी है, मार्ग में जब भी रहेगा तो 90 परसेंट से कम नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, मंडल में कॉशन नोटिस स्टेशन का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? तो कॉशन नोटिस स्टेशन का निर्धारण जो है डीआरएम के द्वारा, मंडल रेल प्रबंधक के द्वारा किया जाता है। इसका आंसर ऑप्शन सी है, मंडल रेल प्रबंधक। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, दो सौ बाईस, सामग्री गाड़ी किस प्रकार की गाड़ी है? तो सामग्री गाड़ी क्या है? डिपार्टमेंटल गाड़ी है, विभागीय गाड़ी है। इसका आंसर ऑप्शन बी, विभागीय गाड़ी। जैसे देखने में लगेगा कि मालगाड़ी के जैसा है, यात्री गाड़ी के जैसा है, उपरोक्त सभी है, ये सभी पूछा गया, लेकिन सामग्री गाड़ी जो भी है, मटेरियल ट्रेन जो भी है, वह क्या है? डिपार्टमेंटल ट्रेन है। डिपार्टमेंट का कार्य के लिए वह यूज होता है, उसके लिए यह प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, सैनिक गाड़ी किस प्रकार की गाड़ी है? सैनिक गाड़ी, सैनिक गाड़ी में आप कंफ्यूज हो सकते हैं कि उसमें बीसीएन भी रहता है, बीआरएन भी रहता है, उसके ऊपर कोई कोच भी रहता है, तो फिर ब्रेकमैन भी लगा रहता है। तो इस तरह से इसको ध्यान रखना है कि सैनिक गाड़ी जब भी है तो वह निश्चित तौर पे यह एक यात्री गाड़ी के रूप में उसको ट्रीट किया जाता है, एक पैसेंजर ट्रेन के रूप में उसे माना जाता है। इसका आंसर ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 224, सामग्री गाड़ी का इंचार्ज कौन होता है? सामग्री गाड़ी का इंचार्ज या इंजीनियरिंग विभाग के अंदर कार्य करता है, तो इंजीनियरिंग पदाधिकारी जो रहते हैं, इंजीनियरिंग ऑफिशियल जो रहते हैं, वही इसका इंचार्ज होता है। 224। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 225, सतर्कता आदेश T four zero nine station master द्वारा कब जारी किया जाता है? तो अस्थायी गति प्रतिबंध हेतु, अस्थायी गति प्रतिबंध हेतु, दोनों हेतु, इनमें से कोई नहीं। अस्थायी गति प्रतिबंध कहाँ रहता है? यह डब्ल्यू टी टी में लिखा रहता है, लेकिन अस्थायी गति प्रतिबंध के लिए स्टेशन मास्टर द्वारा जो है टी फोर जीरो नाइन यानी सतर्कता आदेश जारी किया जाता है। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, अस्थायी गति प्रतिबंध for temporary speed restriction. Next question लेंगे 226, सवारी गाड़ी में क्रेन लगाने की अनुमति किसके द्वारा दिया जाता है? तो क्रेन लगाने की अनुमति सीओएम के द्वारा, पीसीओएम के द्वारा दिया जाता है। इसका आंसर ऑप्शन ए है, पीसीओएम। पीसीओएम के द्वारा सवारी गाड़ी में क्रेन लगाने की अनुमति दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 227, मालगाड़ी में पशु वाहन डिब्बा इंजन से किस स्थान पर लगाया जाएगा? तो मालगाड़ी में पशु वाहन जानवर से भरा हुआ एनिमल वाला जो है वह कहाँ लगाया जाएगा? तो वह अटैच किया जाएगा दूसरे स्थान पर, इसे अटैच किया जाएगा सेकंड फ्रॉम इंजन। इसका answer option B, second from engine. Next question लेंगे 228, बिना ब्रेक यान की मालगाड़ी चलाने की अनुमति किसके द्वारा दी जाती है? यहाँ गलती हुआ है, किसके द्वारा दी जाती है, यहाँ अनुमति है। बिना ब्रेक यान की मालगाड़ी चलाने की अनुमति किसके द्वारा दी जाती है? तो यहाँ दिया गया PCOM, DRM, senior DOM, AOM. Senior DOM या फिर डीओएम दोनों रहते हैं, तो वहां पर से डीओएम भी रहेगा तो आंसर होगा। तो सीनियर डीओएम ऑब्लिक डीओएम के द्वारा दिया जाता है। इसका answer option C, senior DOM, वरिष्ठ मंडल परिचालन प्रबंधक। क्षतिग्रस्त वाहन मालगाड़ी में कहाँ पर लगाया जाता है? At which position damage wagon is goods train train will be attach. In goods train कहाँ लगाया जाता है? गुड्स ट्रेन में, तो यह जो है सबसे पीछे लगाया जाएगा, रियर में लगाया जाएगा। इसका आंसर ऑप्शन सी होगा। इसका आंसर ऑप्शन सी, ब्रेक यान के पीछे, outside rear of the brake van. Answer option C, ब्रेक यान के पीछे rear of brake van. Next question लेंगे 230, क्रेन की जीभ इंजन की ओर होने पर गाड़ी की अधिकतम गति क्या होगी? क्रेन जो है उसके जीभ अगर इंजन की तरफ है तो अधिकतम गति 40 के एम पी एच, 40 के एम पी एच होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, ब्लॉक सेक्शन में सवारी गाड़ी का इंजन किस परिस्थिति में डिटैच नहीं किया जा सकता है? तो इसका आंसर है आग लगने पर, पुल की जांच हेतु बार बार अलार्म चेन पुलिंग होने पर, दुर्घटना की सूचना मिलने पर। अलार्म चेन पुलिंग, बार बार अलार्म चेन पुलिंग हो रहा है तो क्या उसमें डिटैच किया जाएगा? नहीं किया जाएगा, गलत है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे दो सौ बत्तीस, two thirty two, block section में सवारी गाड़ी का इंजन अलग करने में कितने समय के अंदर इंजन वापस लोड पर आना चाहिए? तो इसका जो आंसर है 45 मिनट्स के अंदर फिर से वापस आ जाना चाहिए। ब्लॉक सेक्शन में जब भी सवारी गाड़ी का इंजन अलग किया गया है तो 45 मिनट के अंदर फिर से वापस लोड पर आना चाहिए। इसका answer option C 45 minutes. Next question लेंगे, एसीपी होने पर लोको पायलट कौन सी सीटी बजाएगा? एसीपी होने पर दो छोटी एक लंबी, कु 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 सुना होंगे आपने, कु कु कु, याद रखें। तो इस तरह से दो छोटी एक लंबी सीटी जो है वह बजाया जाता है जब एसीपी होता है। और एक लंबी दो छोटी कब होता है? एक लंबी दो छोटी जब सिग्नल खराब मिलता है, जब लोको पायलट को खराब सिग्नल मिलने पर, एलपी खराब सिग्नल मिलता है तो वह एलपी को खराब सिग्नल मिलने पर वह एक लंबी दो छोटी सीटी बजाएगा। और ये क्या है? ये चश्मा सीटी है, पहले भी बताए हैं। आईबीएस को ऑन में पार करते समय एक छोटी एक लंबी एक छोटी है, लम, छोटी लंबी छोटी, यानी आईबीएस ऑन में पार करते समय, आईबीएस को ऑन में पार करते समय यह सीटी बजाया जाएगा। या फिर कोई ऐसे सिग्नल जिसको ऑन में पास करना है और उसके लिए अथॉरिटी मिला है तो उस समय पर भी यही सीटी एक छोटी एक लंबी एक छोटी सीटी बजाया जाएगा। और दो छोटी सीटी कब बजाया जाता है? जब सिग्नल एक्सचेंज नहीं किया जाता, all right signal A R S, all right signal not exchange by guard या फिर स्टेशन स्टाफ, स्टेशन स्टाफ या फिर गार्ड के द्वारा जब सिग्नल एक्सचेंज नहीं किया जाता है तो उस समय पर लोको पायलट के द्वारा दो छोटी सीटी बजाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 234, सवारी गाड़ी में अधिकतम कितने पेट्रोल टैंक लगा सकते हैं? सवारी गाड़ी में अधिकतम 4 पेट्रोल टैंक लगा सकते हैं। इसका आंसर ऑप्शन डी। मार्शलिंग में ये सारी चीजें लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हैं, मार्शलिंग चैप्टर में देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 235, सवारी गाड़ी में विस्फोटक से भरे अधिकतम कितने वाहन लगा सकते हैं? तो सवारी गाड़ी में अधिकतम विस्फोटक से लदे हुए मैक्सिमम 2 वैगन 2 वाहन लगाया जा सकता है। इसका आंसर ऑप्शन बी 2 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 236, मालगाड़ी में विस्फोटक से भरे अधिकतम वाहन कितने लगा सकते हैं? तो मालगाड़ी में अधिकतम 5 लगा सकते हैं। ध्यान रखना है कि मालगाड़ी में 5 और जब सवारी गाड़ी है तो उसमें 2, इस तरह से हमें याद रखना है। आंसर ऑप्शन ए है यहाँ पर, मालगाड़ी में विस्फोटक से भरे वाहन 5 लगाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, सवारी गाड़ी में चौपहिया वाहन लगाए जाने पर गाड़ी की गति कितनी होती है? तो यहाँ 75 के एम पी एच हो सक हो जाती है। सवारी गाड़ी में जब भी एक चौपहिया वाहन फोर व्हीलर वैगन लगाया जाता है, फोर व्हीलर वाहन लगाया जाता है तो फोर व्हीलर व्हीकल लगाया गया तो वह 75 के एम पी एच उसका स्पीड हो जाएगा। इसका आंसर ऑप्शन बी 75 के M P H. Next question लेंगे 238, सवारी गाड़ी के मार्शलिंग ऑर्डर किसके द्वारा तैयार किया जाता है? तो सवारी गाड़ी के मार्शलिंग जो है पीसीओएम के द्वारा, प्रधान मुख्य परिचालन प्रबंधक पीसीओएम के द्वारा तैयार किया जाता है, उनके द्वारा बनाया जाता है। इसका आंसर ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, बॉक्स वैगन का लोड स्टेबल करते समय दोनों ओर से कितने वाहनों के हैंड ब्रेक बांधे जाएंगे? जब भी लोड स्टेबल किया जाता है तो आगे से 6 और पीछे से 6 वैगन का जो है हैंड ब्रेक बांधना बहुत जरूरी है। इसका answer option C six oblique six six dash six दिया, यानी दोनों तरफ से छः छः वैगन का, छः छः वाहनों का हैंड ब्रेक बांधना जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 240, पुशिंग बैक की अधिकतम गति कितनी होती है? तो पुशिंग बैक की अधिकतम गति पच्चीस बाई दस के एम पी एच है। पहले यह पच्चीस बाई एट था, लेकिन अभी पच्चीस बाई दस हो गया है। यहाँ ध्यान रखना है कि पच्चीस बाई एट हमें नहीं करना है, पच्चीस बाई आठ हमको आंसर नहीं करना है, आंसर हमें पच्चीस बाई दस करना है। इसमें सुधार आ गया है, 8 का 10 किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 241, ब्लॉक सेक्शन में इंजन की सीटी खराब होने पर गाड़ी की अधिकतम गति क्या होगी? अधिकतम है यहाँ, अधिकतम गाड़ी की अधिकतम गति क्या होगी? तो यहाँ पर भी पच्चीस बाई दस के एम पी एच होगा। जब ब्लॉक सेक्शन में इंजन की सीटी खराब हो जाए तो अधिकतम गति 25 के एम पी एच, दृश्यता साफ है तो 25, दृश्यता साफ नहीं या फिर रात का समय है तो फिर 10 के एम पी एच इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, गिट्टी गाड़ी से गिट्टी गिराते समय अधिकतम गति क्या होगी? अधिकतम गति कितनी होगी? तो अब 10 के एम पी एच हो गया है। पहले यह क्या था? पहले 8 के एम पी एच था, अभी 10 के एम पी एच हो गया है। अभी आंसर 8 के एम पी एच नहीं करना है, ऐसे यहाँ पर ऑप्शन भी नहीं है, लेकिन ध्यान रखना है, कंफ्यूज नहीं होना कि पंद्रह बाई आठ ये सब नहीं होना है। यहाँ सीधा सीधी 10 के एम पी एच है, इसे आंसर ऑप्शन डी 10 के एम पी एच हमें आंसर करना है, आंसर ऑप्शन डी 10 के एम पी एच। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, सामग्री गाड़ी सामान्यतः डैश समय कार्य करती है, यानी दिन के समय में कार्य करती है, आंसर ऑप्शन बी होता है। सामग्री गाड़ी जब भी डिपार्टमेंटल ट्रेन काम करता है, मटेरियल ट्रेन काम करता है तो वह दिन में काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 244।
सामग्री गाड़ी को रात में कार्य करना हो तो किसकी अनुमति ली जाएगी? तो यहाँ पर डीआरएम की अनुमति लिया जाता है और फिर सामग्री गाड़ी को रात में भी कार्य करने के लिए दिया जाता है। तो यहाँ जो आंसर ऑप्शन डी, डीआरएम की अनुमति से रात में भी सामग्री गाड़ी का कार्य संचालन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 245। सामग्री गाड़ी पर कार्य करते समय गार्ड के पास नियमित स्टोर के अलावा निम्न में से क्या होना चाहिए? अग्निशामक यंत्र, स्क्रू ड्राइवर के साथ हथौड़ा, कार्य संचालन समय सारणी, प्रथम उपचार बैग बॉक्स यानी फर्स्ट एड बॉक्स उसके साथ रहना बहुत जरूरी है गार्ड के नियमित जो स्टोर है उसके अलावा, क्योंकि उसके साथ काम करते रहते हैं सामग्री गाड़ी के साथ, वहां पर जो है उसके साथ यात्री के रूप में, यात्री तो नहीं कहेंगे लेकिन जो वर्कर रहते हैं वही काम करते रहते हैं और उनके लिए फर्स्ट एड बॉक्स उनको रखना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 246। एसीपी होने पर गाड़ी के किस ओर से गार्ड गाड़ी को देखते हुए आगे की ओर जाएगा? जब एसीपी हो गया तो गार्ड किस ओर से जाएगा? लेफ्ट साइड से जाएगा या राइट साइड से जाएगा? बाईं ओर से, दाईं ओर से, किसी भी ओर से, इनमें से कोई नहीं। तो गार्ड जो है बाईं ओर से जाएगा, बाईं ओर से, आंसर ऑप्शन ए बाईं ओर से, from left side. Next question लेंगे 247। एसीपी होने पर सहायक लोको पायलट गाड़ी के किस ओर से गाड़ी को देखते हुए पीछे की ओर जाएगा? अभी हमने देखा गार्ड जो है बाईं ओर से जाएगा और यहाँ पर जो असिस्टेंट लोको पायलट है एसीपी होने पर सहायक लोको पायलट जो है दाईं ओर से जाएगा, ताकि दोनों ओर से गाड़ी को चेक किया जा सके और एसीपी को जल्दी से रिस्टोर किया जा सके। तो यहाँ आंसर ऑप्शन बी दाईं ओर से होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 248। ब्लॉक सेक्शन में कार्य करते समय सामग्री गाड़ी का बचाव किस विभाग के कर्मचारियों द्वारा किया जाएगा? तो सामग्री गाड़ी पर कार्य करने वाले कौन रहते हैं? इंजीनियरिंग स्टाफ रहते हैं। तो निश्चित तौर पे यह इंजीनियरिंग कर्मचारियों द्वारा ही उसका बचाव किया जाएगा, उसका प्रोटेक्शन किया जाएगा। इसका answer option B engineering. Next question लेंगे, सामग्री गाड़ी का बचाव करते समय बैनर फ्लैग अवरोध से कितनी दूरी पर लगाया जाता है? तो बैनर फ्लैग की बात है यहाँ, अवरोध जहाँ है वहां से 600 मीटर की दूरी पर बैनर फ्लैग लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, लास्ट है, ब्लॉक के दौरान कितनी रेलपथ मशीनें एक साथ चलाई जा सकती है? यह जो था पहले 5 था, अभी 7 हो गया है। एक साथ इंजीनियरिंग ब्लॉक या फिर ब्लॉक जब भी दिया जा रहा है तो अधिक से अधिक 7 मशीनों को एक साथ, रेलपथ मशीनों को, टीटी मशीनों को उस सेक्शन में भेजा जा सकता है कार्य करने के लिए। दोस्तों ये जो सभी प्रश्न है ऑपरेटिंग डिपार्टमेंट से मैंने लिया है और यह सारे प्रश्न आपके परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। एक एक करके बहुत ही अच्छी तरह से समझिए और इन सबको याद कीजिए। और हम फिर मिलते हैं आपकी परीक्षा में सफलता की कामना करते हुए अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू, धन्यवाद।